पूरे घर में मुझे ऐसा लगता है कि किचन में सबसे जल्दी जल्दी और सबसे ज़्यादा क्लीनिंग की ज़रूरत होती है। अच्छा, प्रॉपर तरीके से क्लीनिंग तो हम फिर भी कर लेते हैं, डेली रूटीन में भी करते हैं, मंथली, वीकली हमने अपने अपने शेड्यूल बनाए होते हैं, उस हिसाब से हम क्लीनिंग करते हैं। लेकिन उसके बावजूद कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम चाहे जितनी मर्ज़ी क्लीन कर दें तो वो अच्छे से क्लीन नहीं हो पाती हैं। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, बाज़ार से महंगे महंगे क्लीनर ख़रीदते हैं कि भाई चलो उससे ट्राई करके देखते हैं, उससे अच्छा हो जाएगा। और कई बार क्या होता है कि वो अच्छे से काम भी नहीं करते हैं, तो हमारे पैसे भी वेस्ट हो जाते हैं। तो मार्केट में अलग अलग चीज़ों को क्लीन करने के लिए अलग अलग क्लीनर अवेलेबल हैं। आज मैं आपके साथ में कुछ ऐसी चीज़ें शेयर कर रही हूँ जो कि आपकी किचन को क्लीन करने में बहुत हेल्प करेंगे। तो बहुत सारे ऐसे आइडिया भी होंगे जो आप में से बहुत सारे लोगों के लिए ये नए होंगे। तो आप कौन से फॉलो करते हैं वो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और कौन से आइडियाज़ कुछ फ्रेंड के लिए नए हैं वो भी मुझे बताइएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। विंटर में इलेक्ट्रिक केटल बहुत ज़्यादा काम में आती है, लेकिन उसको रेगुलर यूज़ करने पर पानी के दाग यानी कि खारे पानी के दाग या फिर हार्ड वाटर स्टेन लगना एक आम बात है। मेरी केटल में आपको नहीं दिखाई देंगे क्योंकि मैं समय समय पर इसी मेथड से साफ़ करती हूँ जो आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। तो कभी भी इलेक्ट्रिक केटल के अंदर या एग बॉयलर वगैरह अगर आप यूज़ करते हैं तो उसमें खारे पानी के दाग हो जाएँ तो बहुत ही आसान तरीका है। आधा पानी लीजिए और आधा आपने लगभग एक कप के करीबन आपने लेना है वाइट विनेगर, और उसको केटल के अंदर डाल करके बस प्लग ऑन कर प्लग इन कर देना है और स्विच ऑन कर देना है। और उसके बाद में कम से कम पंद्रह मिनट तक इस पानी को आपको ऐसे ही रखे रहने देना है। इसकी स्टीम जितनी ज़्यादा बनेगी आपका जो खारे पानी के दाग हैं वो ऑटोमेटिकली क्लीन हो जाएंगे। उसके बाद में आपने इसी पानी से अपनी इलेक्ट्रिक केटल को क्लीन कर देना है। बाद में पानी को वॉश करके और सूखे कपड़े से अपनी केटल को बिल्कुल पोंछ लेना है। आपकी इलेक्ट्रिक केटल जो है बिल्कुल नई जैसी हो जाएगी। बाहर के साइड में उसको सोप वाटर से क्लीन करके गीले कपड़े और सूखे कपड़े से पोंछा जा सकता है। हो गई ना बिल्कुल नई सी हमारी केटल। दोस्तों, लैपटॉप डेस्कटॉप को क्लीन करने के लिए बहुत सारे ब्रशेज और इंस्ट्रूमेंट आपको बाज़ार में मिल जाएंगे, लेकिन मैं कभी भी इस तरह की चीज़ों का अपने डेस्कटॉप के ऊपर यूज़ नहीं करती हूँ। डेस्कटॉप की जो स्क्रीन है उसको किसी भी सॉफ्ट कपड़े की हेल्प से, यहाँ तक कि जो सैंडो बनियान आते हैं मैं तो उससे ही साफ़ करती हूँ, माइक्रोफाइबर भी यूज़ नहीं करती। इससे बहुत ही आसानी से सॉफ्ट तरीके से सूखे कपड़े से साफ़ करने पर स्क्रीन बहुत अच्छे से क्लीन हो जाती है। और डेस्कटॉप के आसपास का जो भी स्पीकर वगैरह होता है, माउस वगैरह है, वो सब इसी तरीके से साफ़ कर देती हूँ। अच्छा, बात आती है कीबोर्ड को साफ़ करने की, तो कीबोर्ड को अगर हम किसी भी कपड़े से साफ़ करेंगे तो उसकी कीज़ प्रेस होने का ख़तरा रहता है, जिससे कि आपका जो सेटिंग्स हैं वो ख़राब रह सकती हैं। तो कीबोर्ड को साफ़ करने के लिए वैसे तो ब्रशेस वगैरह काफ़ी आते हैं, लेकिन मैं क्या करती हूँ, इस तरीके का स्पॉन्ज वाइप आपको आसानी से मिल जाएगा। उसको बीच में से फंसा करके इस तरीके से जो गैप्स होते हैं ना, उनको आसानी से क्लीन कर लेती हूँ। बिना किसी खर्चे के आसानी से कीबोर्ड भी साफ़ हो जाता है। स्टेनलेस स्टील विथ कॉपर के कुछ बर्तन तो हर किचन में आपको देखने के लिए मिल जाएँगे, लेकिन इन सब बर्तनों की एक ख़राब बात ये होती है कि इसके पीछे जो कॉपर लगा होता है वो बहुत जल्दी काला हो जाता है। जितना मर्ज़ी इसको साफ़ करें वो साफ़ ही नहीं होता। तो बहुत ही आसान सी ट्रिक आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। थोड़ा सा गेहूँ का आटा लीजिए, उसको अपने जो भी आपके यूटेंसिल है उसके बैक साइड में इस तरीके से स्प्रिंकल करना है। एक चम्मच के करीबन नमक का यूज़ करना है, उसको भी स्प्रिंकल कर देना है। नमक कोई सा भी ले सकते हैं। और उसके बाद में मैंने लिया है यहाँ पर वाइट विनेगर और ये सिर्फ एक ढक्कन ही मैंने लिया है। अब इस मिक्सचर को इसके ऊपर चारों तरफ इस तरीके से फैला देना है। आप चाहें तो लगभग पाँच से सात मिनट तक लगा करके छोड़ सकते हैं। मैंने इसको तुरंत के तुरंत ही इस तरीके से रब करते हुए क्लीन किया है। अगर आप पाँच मिनट छोड़ देंगे तो आपको स्टील वूल की यूज़ नहीं करना पड़ेगा, ऐसे ही साफ़ हो जाएगा। लेकिन मैं तुरंत ही साफ़ कर रही हूँ तो हल्का सा स्टील वूल का यूज़ कर रही हूँ। बस इसको स्क्रब कर देना है, पानी से वॉश करके कपड़े से पोंछ लें। ये देखिए बिल्कुल पुराना हमारा जो पैन था बिल्कुल नए जैसा हो गया है ना। अच्छा, इसके बाद में जो गैस कुकटॉप होती है वो सबसे ज़्यादा ग्रीसी होती है क्योंकि उसके ऊपर कुकिंग बहुत ज़्यादा होती है। उसको क्लीन करने के लिए मैं इस क्लीनर का यूज़ करती हूँ। इससे आपको बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती। इनफैक्ट मैं कहूँगी सिर्फ एक आपको स्प्रे करना है और किसी भी कपड़े से वाइप कर देना है, दैट्स इट. आपका जितना भी ग्रीस लगा है कुकटॉप के ऊपर वो ईजीली क्लीन हो जाता है। बिलीव मी, ये हंड्रेड परसेंट काम करता है। बहुत हल्की हल्की भीनी भीनी सी खुशबू है, बहुत अच्छा काम करता है। मैं तो इससे पूरी तरीके से सेटिस्फाइड हूँ और आपके नियर बाय स्टोर वगैरह पर भी मिल जाता है। मिस्टर मसल्स का है, वैसे कोई प्रमोशन नहीं है, आपकी इच्छा है आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। मेरे लिए ये काम करता है तो मैं ये आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। जस्ट आपको स्प्रे करके किसी भी कपड़े से अच्छे से साफ़ कर देना है और ये बहुत जल्दी घंटों का काम मिनटों में कर देता है। तो मुझे तो हंड्रेड परसेंट रिकमेंडेड है ये। टैप जो होते हैं पानी के, उसके ऊपर खारे पानी के दाग, हार्ड हार्ड वाटर स्टेन अक्सर लग जाते हैं और गंदगी भी हो जाती है। तो इसको अगर आप किसी क्लीनर से क्लीन ना करना चाहें तो घर पर भी आसानी से कर सकते हैं। यह है एक नींबू का टुकड़ा। नींबू के अंदर साइट्रिक एसिड होता है और इसको अगर आप बेकिंग सोडा यानी कि खाने वाले सोडे के साथ में मिक्स करके यूज़ करें तो ये बहुत ही अच्छा क्लीनर बन जाता है। तो जब भी टैप गंदे हो जाते हैं और मैं कोई क्लीनर नहीं यूज़ कर पाती हूँ तो मैं बस नींबू के छिलके के अंदर या नींबू के अंदर थोड़ा सा बेकिंग सोडा लगा करके सारे टैप्स जो हैं वो अच्छे से क्लीन कर देती हूँ और लगा करके लगभग पंद्रह से बीस मिनट तक के लिए ऐसे ही छोड़ दिया। उसके बाद में सोप वाटर से इस तरीके से क्लीन करके फिर पानी से वॉश कर देती हूँ। जितने भी टैप्स हैं किचन के वो सारे ऐसे चमचमा जाते हैं जैसे कि मैंने किसी महँगे क्लीनर से इनको क्लीन किया है। आप भी इस ट्रिक को आजमा करके और मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दें कि आपके लिए कितना काम किया। हाँ, ये बात तो मैं बोलूँगी कि एक बार में ये काम नहीं करेगा। आप दो से तीन बार इसको रेगुलर यूज़ करें, टाइम टाइम पे एक टाइम पीरियड बाँध लें और फिर आप इसका मैजिक देख सकते हैं। तो ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसके बाद में बारी आती है किचन की टाइल्स की। तो दोस्तों, किचन की टाइल भी उतनी ही गंदी होती हैं जितना कि हमारा कुकटॉप, और इसके ऊपर ग्रीस जो लगता है ना उसको क्लीन अगर डेली ना किया जाए फिर वो टाइल्स भी गंदी हो जाती है और उसके जो एजेस होते हैं ना वो ख़राब हो जाते हैं। तो इन टाइल्स को क्लीन करने के लिए भी मैं इसी क्लीनर का यूज़ करती हूँ जो कि अपने गैस कुकटॉप को क्लीन करने के लिए करती हूँ। मिस्टर मसल्स का है अगेन, इससे मेरा काम जस्ट हाफ हो गया। पहले मैं बेकिंग सोडा, विनेगर और बहुत सारी चीज़ें डिफरेंट डिफरेंट ट्राई करती रहती थी, लेकिन जब से मैंने इसको यूज़ करना शुरू किया है मैं पूरी तरीके से सेटिस्फाइड हूँ और मेरा काम बहुत जल्दी हो जाता है इससे। अच्छा दोस्तों, किचन के सिंक की नाली ब्लॉक होने से बचाने के लिए आप क्या यूज़ करते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। वैसे इस तरीके के सिंक ड्रेन क्लीनर आते हैं मार्केट में, वो बहुत ही आसानी से आपको मिल जाएँगे पंद्रह से बीस रुपए में और आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। ये बहुत अच्छे से काम करते हैं। इसको इस तरीके से बस पैकेट को खोल करके पूरे पैकेट को आपको इसमें डाल देना है और उसके बाद में देखेंगे आप पाँच मिनट के बाद में इसमें से धुआँ निकलने लगता है। लगभग पंद्रह मिनट तक ऐसे ही छोड़ने के बाद में ऊपर से गर्म पानी डालेंगे ना तो कभी भी आपको सिंक ब्लॉकेज या ड्रेनेज जो क्लॉग हो जाती है ना उसकी प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं होगी। वंस इन अ मंथ आप यूज़ ज़रूर करें। दोस्तों, कोई ना कोई नॉनस्टिक का बर्तन तो आपके घर में भी ज़रूर होगा क्योंकि इसमें खाना बनाना ईजी रहता है, ईजी टू क्लीन रहता है, इसलिए हम इसको यूज़ ज़रूर करते हैं। लेकिन इसके बैक साइड का जो बेस होता है वो बहुत जल्दी गंदा हो जाता है और इस तरीके से गंदा दिखता है तो वो अच्छा नहीं लगता। इसको बहुत ही आसानी से घर पर क्लीन किया जा सकता है। कोई भी लिक्विड डिश वॉश सोप जो है वो आप इसके ऊपर बैक साइड में लेकर के लगा दें अच्छे से। उसके बाद में किसी भी कंपनी का आप कुकिंग सोडा यानी कि खाने वाला सोडा जो है लगभग दो चम्मच खाने वाला सोडा इसके ऊपर अच्छे से स्प्रेड कर दे।
और उसके बाद में इसके ऊपर हमें डालना है थोड़ा सा नमक। नमक डालने के बाद में इसके ऊपर लगाने हैं हमें दो नैपकिन इस तरीके से, जिससे कि जो भी सॉल्यूशन हमने डाला है वो ऊपर से कवर हो जाए। और ऊपर से डाल रही हूँ मैं इसमें लगभग दो से तीन चम्मच वाइट विनेगर। वाइट विनेगर को डालने के बाद में लगभग पंद्रह से बीस मिनट तक हमें इसको ऐसे ही छोड़ना है। इसके बाद में उसी नैपकिन से मैंने इस तरीके से रगड़ करके इसको साफ़ कर दिया। लास्ट में थोड़ा सा जो गंदगी रह जाएगी उसको गेहूँ के आटे से लेकर के इस तरीके से साफ़ करेंगे तो ये बिल्कुल अच्छे से चमक जाएगा और इसका जो बेस होता है वो बिल्कुल ऐसा लगेगा जैसे कि अभी नया खरीद करके लेके आए हैं। जब कुकिंग यूटेंसिल जो होते हैं अच्छे से साफ़ सुथरे लगे तो उसमें खाना भी अच्छे से कुक करने का मन करता है, तो इसको भी ज़रूर ट्राई करें। अच्छा दोस्तों, किचन सिंक जो है वो उनको क्लीन करने के लिए हम अक्सर मार्केट से कुछ ना कुछ अच्छा सा किचन क्लीनर ढूंढते ही रहते हैं और हमें मार्केट में कुछ भी नया दिख जाता है ना तो उसको एक बार ट्राई ज़रूर करते हैं। तो अगर आप अभी तक बाज़ार से लाई हुई चीज़ें ट्राई करते हैं ना तो एक बार ये वाला ट्रिक भी ज़रूर ट्राई करें जो मैं आपके साथ में बता रही हूँ। तो आपको क्या करना है, किचन सिंक को क्लीन करने के लिए लेना है लगभग दो से तीन चम्मच खाने वाला सोडा, जो कि हार्डली आपको दस रुपये का मिल जाएगा। उसके बाद में दो से तीन चम्मच लिक्विड डिश सोप डालना है अपने सिंक के अंदर, अच्छे से फैला देना है और लास्ट में डालना है लगभग दो से तीन चम्मच नमक, कोई भी नमक जो भी आप यूज़ करते हैं वो डालना है। और इसके बाद में सबसे लास्ट में हमें डालना है इसके अंदर लगभग चार से पाँच ढक्कन वाइट विनेगर, यानी कि जो सफ़ेद वाला सिरका होता है ना वो। अब इसको डालने के बाद में लगभग पंद्रह मिनट तक के लिए या बीस मिनट तक के लिए आप अपनी सिंक को ऐसे ही छोड़ दें, जिससे कि जो भी हमने चीज़ें डाली हैं वो अपना असर छोड़ें। उसके बाद में आपको करना है लास्ट में कोई भी स्टील वूल ले लें या कोई भी स्क्रबर ले लें और उससे अपनी सिंक को अच्छे से क्लीन कर दें। आप हल्का सा भी स्क्रब करेंगे ना तो इसके अंदर की जितने भी गंदगी है वो सारी धीरे धीरे करके निकलनी स्टार्ट हो जाएगी। जब आपको लगे कि इसके अंदर की सारा डर्ट, हार्ड वाटर स्टेन या मैल जो भी है, गंदगी है, वो सारी निकल गई है, तब आप इसके ऊपर गर्म पानी अगर स्प्रिंकल करेंगे, यानी कि गर्म पानी से अगर इसको वॉश करेंगे ना तो ये बिल्कुल अच्छे से चमचमा उठेगी आपकी सिंक। मैं गर्म पानी का यूज़ नहीं कर रही हूँ, मैंने नॉर्मल पानी का यूज़ किया है। तो इसके बाद में इसको क्लीन करने के बाद में ना इसको एक बारी सूखे कपड़े से ज़रूर साफ़ करें, जिससे कि इसकी चमक आपको अच्छे से विजिबल हो सके। तो इस तरीके से आप बिना किसी खर्चे के घर की चीज़ों से अपनी किचन की सिंक को बहुत अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। एक बार ट्राई ज़रूर करना और फिर मुझे बताना कि कैसा लगा आपको ये ट्रिक। हाँ, मेरी एक वेट सिंक है और एक ड्राई सिंक है, इसीलिए मैंने एक ही सिंक को क्लीन किया है सूखे कपड़े से, लेकिन आप विजिबल डिफरेंस देख सकते हैं।
मैं तो अपनी नीट एंड टाइडी किचन में कुकिंग को इंजॉय कर रही हूँ और अब बारी है आपकी। ज़रूरी नहीं है कि हम हर बार मार्केट से सामान ख़रीदें और फिर अपनी किचन को क्लीन करें। बहुत ज़ीरो बजट मैंने आपको टिप्स बताए हैं जो कि आप फॉलो करके बिल्कुल महंगे क्लीनर से भी बिल्कुल उसी की बराबरी के या उससे ज़्यादा मैं कहूँगी कि आप अच्छे से अपनी किचन को चमका सकते हैं, साफ़ सुथरा नीट एंड टाइडी रख सकते हैं। तो बस आज का वीडियो इतना ही था, आशा है आपने पसंद किया होगा। कुछ भी अच्छा लगा ना तो लाइक ज़रूर करना। मैं आपसे जल्दी मिलूंगी एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए आपको क्या करना है, बी हैप्पी बी एक्टिव, अपना ख्याल रखिए और खुश रहिए। Bye bye.